जय श्री श्याम। सभी श्याम प्रेमियों को, श्याम प्रेमियों, आज का टॉपिक है हमारा स्त्रियों को दंडवत प्रणाम नहीं करना चाहिए। आप मंदिर वगैरह में जाते हैं तो देखते हैं स्त्री वगैरह दंडवत प्रणाम करती हैं, जो कि उनके लिए अनुचित है। सभी बताऊंगा कि क्यों अनुचित है, ध्यान से इस वीडियो के साथ बने रहिए। दंडवत प्रणाम का सभी प्रकार के प्रणामों में सर्वश्रेष्ठ माना गया है, लेकिन हमारे शास्त्रों में स्त्रियों को दंडवत प्रणाम करने का सर्वथा निषेध है। शास्त्रानुसार स्त्रियों को कभी भी किसी के भी सन्मुख दंडवत प्रणाम नहीं करना चाहिए। क्या रीजन है इसके पीछे बताऊंगा आपको, ध्यान से आप पूरा वीडियो को देखते रहिए। आजकल अनेक स्थानों पर देखने में आता है कि स्त्रियां भी मंदिर में जाती हैं, पूजा वगैरह करती हैं और मंदिर में जब वो पूजा अर्चना करके परिक्रमा कर देती हैं, परिक्रमा करने के बाद साष्टांग दंडवत प्रणाम करती हैं, जो कि शास्त्रानुसार अनुचित है। दंडवत प्रणाम होता है नीचे जमीन पर ऐसे एकदम झुक के, जिसमें हमारा पूरा शरीर जमीन से टच हो जाता है, बिल्कुल स्त्रियों के लिए वर्जित है। ऐसा क्यों है? इसका समाधान हमें एक ग्रंथ है जिसका नाम है धर्म सिंधु, उसमें साफ साफ लिखा गया है। क्या लिखा गया है, मैं पहले संस्कृत में श्लोक बोल रहा हूं, फिर मैं इसका हिंदी में अर्थ बताऊंगा आपको, तो ध्यान से सुनिए। ब्राह्मणस्य गुद शंख शालिग्राम च पुस्तकम वसुंधरा न सहते कामनी कुछ मर्दन। अर्थात इसका अर्थ क्या हुआ कि ब्राह्मणों का पृष्ठ भाग, ब्राह्मणों का पृष्ठ भाग शंख शालिग्राम धर्म ग्रंथ पुस्तक, मतलब किसी भी तरह के रामायण महाभारत कोई भी धर्म ग्रंथ हमारे पास, एवं स्त्रियों का वक्ष स्थल यानी स्तन सीधे भूमि पर बिना आसन का स्पर्श करते हैं। अगर बिना आसन का स्पर्श करते हैं तो पृथ्वी इस भार को सहन नहीं कर सकती है। इस असहनीय भार को सहन करने के कारण वह इस भार को डालने वाले से, जो इस भार को डाल रहा है, उससे उसकी स्त्री अष्टलक्ष्मियों को हरण कर लेती है। अष्टलक्ष्मी क्या होता है वो भी बता देता हूं आपको। अष्टलक्ष्मी का अर्थ है लक्ष्मी के आठ विशेष रूप। लक्ष्मी के आठ रूप होते हैं, कौन कौन से रूप होते हैं वो भी बता देता हूं। आदि लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी, गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, वीर लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी, विद्या लक्ष्मी और होते हैं ब्राह्मणों का पृष्ठ भाग। ध्यान रखिएगा, ब्राह्मणों का पृष्ठ भाग शंख, शालिग्राम, धर्म ग्रंथ, पुस्तक एवं स्त्रियों के वक्षस्थल को पृथ्वी से सीधे स्पर्श कराने वाले को अष्टलक्ष्मियों का, जो अष्टलक्ष्मी मैंने अभी नाम आपको गिना है आठ लक्ष्मी के, का क्षीण होने लगता है। अतः शास्त्र के अनुसार, निर्देश अनुसार स्त्रियों को दंडवत प्रणाम कभी नहीं करना चाहिए। आप इस बात को मजाक में मत लेना।
स्त्रियों को दंडवत प्रणाम के स्थान पर क्या करना चाहिए? फिर स्त्रियों को दंडवत प्रणाम के स्थान पर अपने घुटनों के बल बैठकर अपना मस्तक भूमि से लगाकर उनको प्रणाम करना चाहिए। एवं ब्राह्मणों, शंख, शालिग्राम, भगवान को धर्म ग्रंथ, धर्म ग्रंथ जो होते हैं पुस्तक को सदैव उनको यथोचित आसन पर ही विराजमान करना चाहिए। हम जब रामायण वगैरह महाभारत लेके आते हैं तो उनको जमीन पे रख के नहीं पढ़ना चाहिए, उसको उसके लिए चौकी होती है, मेज होता है या कोई आसन है, उस पर रख के आप उसको पढ़ सकते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि रामायण वगैरह जो होती है उनके लिए विशेष प्रकार की एक चौकी आती है, उस पर रख के उनको पढ़ा जाता है। जमीन से स्पर्श नहीं कराना चाहिए, जिसके कारण हमारी लक्ष्मी हमसे रुष्ट हो जाती हैं और हमसे सारी लक्ष्मी हमसे क्षीण होने लगती। तो ये ध्यान रखिएगा, स्त्रियों के लिए जो चीज वर्जित है सो वर्जित है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये धर्म ग्रंथ धर्म शास्त्र में लिखा गया है। एक बार मैंने आपको इसलिए बताया है ताकि जो लेट के या इस तरह से दंडवत प्रणाम करते हैं, जो स्त्रियों के लिए है पुरुषों के लिए नहीं है, वो ध्यान रखे कि इस तरह का दंडवत प्रणाम वो ना करे और उसके स्थान पर घुटनों के बल बैठकर माथा टेक कर भगवान का आशीर्वाद लें, भगवान को मनाएं। तो आशा करता हूं अगर आपका कोई भी इसमें लग रहा है कि कुछ मुझे पूछना है, कि कुछ मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है वीडियो के अंदर, तो आप मुझे।